नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपको मेरे चैनल में फिर से एक बार। मैं हूँ आपकी वही अंजलि। हर कदम हर पल हम आपके साथ हैं, भले ही आपसे दूर सही लेकिन आपके पास है। जिंदगी में हम कभी आपके हो या ना हो, लेकिन हमें आपकी कमी का हर पल एहसास है। जी हाँ, आपने सही सुना, हम आज के डेली राशिफल की बात कर रहे हैं। सबसे पहले आज इनका बर्थडे है या फिर मैरिज एनिवर्सरी है, उनको मेरी तरफ से ढेर सारे गुड विशेस। तो चलिए शुरू करते हैं। इस दुनिया में पहली बार तुम्हारे रोने पर दुनिया खुश हुई थी। कुछ ऐसे दुनिया से जाना कि तब सारी दुनिया रोए और तुम हँसते हँसते जाओ। आगे बढ़ने के लिए हमेशा अपने बनाए रास्तों को चुनो। दूसरों के बनाए रास्तों पर चलकर आप सुरक्षित भले ही रह लें, पर मंजिल पाने के लिए रास्ते खुद बनाना सीखें। सफल होकर हमें दुनिया जानती है और असफल होकर हम दुनिया को जान जाते हैं। नींद में देखे गए सपनों से बड़े वो सपने होते हैं जिनके सुरूर में हम नींद खो बैठते हैं। संसार में सबसे असीम हमारी अपनी इच्छा शक्ति है। अगर हम कुछ ठान लें तो ब्रह्मांड भी सीमित नजर आएगा। दुनिया में सबका दिन 24 घंटे का है। जिन्हें सफल होना होता है वो इसी का सदुपयोग करना सीख लेते हैं। तो चलिए अब जान लेते हैं आज की डेली राशिफल के बारे में।
सबसे पहले मैं आपको बता दूँ कि आज आपके लिए जो है भाग्यशाली रंग यानी कि लकी कलर पीला यानी कि येलो रहने वाला है और जो लकी नंबर है वो आज के लिए नंबर आठ बन रहा है। आज सितारे कहते हैं कि आज आपको कई सारी बातों की चिंता का अनुभव भी हो सकता है। अधिक विचार करके आप केवल चिंता बढ़ाएँगे और कुछ नहीं करेंगे। अगर समस्या का सोल्यूशन चाहते हैं तो खुद से अगर आपको नहीं मिल पा रहा है उस चीज़ का सोल्यूशन तो किसी की मदद ले लीजिए। इसमें हिचकिचाने की क्या बात है। अगर आप शेयर करेंगे अपनी प्रॉब्लम को, ज़रूर कोई ना कोई आपको ऐसा तरीका मिल सकता है, ऐसी चीज़ मिल सकती है दूसरों से, जिससे जो है आप अपनी जो प्रॉब्लम है उसको सॉल्व कर पाएँगे आज के दिन। बाकी जो है भावनाओं को काबू में रखकर परिस्थितियों का हल ढूँढने की कोशिश कीजिएगा। आराम से और शांत माइंड से अगर आप सोच विचार करके हल ढूंढ पाएँगे तो बहुत ही ज़्यादा उम्दा रहेगा आपके लिए। इसी के साथ ही आज कई लोगों को धन का अटकाव दुखी कर सकता है। आपको ऐसा लगा कि धन की कमी है तो मैं ये चीज़ नहीं बाय कर रहा, ऐसा नहीं कर पा रहा हूँ, बस धन की कमी है, धन की कमी है, ये चीज़ आपके मन में बार बार आ सकती है। तो आपको मेहनत करनी है ताकि आप पैसा कमा सकते अच्छे तरीके से। तो प्लीज़ आप उस पर काम कीजिए, अपनी मेहनत पर, तो सब कुछ ठीक हो सकता है।
इस समय इमोशनल होने की बजाय चतुराई से, विवेक से काम लीजिएगा। परिस्थितियों को आपके पक्ष में ही तो रहेंगी रहेंगी। किसी रिश्तेदार से रिलेटेड शुभ समाचार मिलने से भी आपको बहुत ही बढ़िया अच्छा लगेगा। बंटवारे से रिलेटेड कई लोगों में कोई कार्य भी किसी की मध्यस्थता से हल हो सकता है। प्लीज़ आप भाई बहन आपस में प्लीज़ आप लड़िएगा मत। अगर आप किसी बीच में किसी इंसान को डालते हैं, किसी रिलेटिव वगैरह को, तो बहुत अच्छे तरीके से मुद्दा हल हो सकता है। रुपए पैसे के मामलों में भी किसी पर भरोसा मत कीजिएगा। आपकी कोई योजना आज गलत हो सकती है, स्पेशली जहां पर आप काम करते हैं या आपका बिजनेस है, इसलिए उस पर दोबारा विचार करें, विमर्श करें तो बेटर रहेगा। अत्यधिक गुस्सा आपके स्वास्थ्य का को है वो हानि पहुंचा सकता है, जिससे आपके जो काम भी हैं वो भी ठीक नहीं रहेंगे। इसलिए धैर्य बनाकर रखना होगा, तभी बढ़िया रहेगा आपके लिए। आज जो है आपसे जो रिलेटेड कोई बातें हैं उसमें संतुलन बनाकर रखना होगा और संतुलन अगर बनाएंगे तो बेटर होगा। अगर आप कोशिश करेंगे तो सफलता रहेगी। फिर भी विचारों में पॉजिटिविटी लानी होगी आपको और इससे जो है आपका फोकस बहुत ही बढ़िया रहेगा। फिलहाल परिस्थितियां आपके लिए थोड़ी बहुत कठिन हो सकती हैं, लेकिन सरल भी नहीं हैं। समस्याओं की तरफ ज़्यादा ध्यान देकर उनको दूर करने की कोशिश करें तो सब कुछ बहुत ही अच्छा होता हुआ नजर आ सकता है। आज आपका संतुलित जो व्यवहार है, शुभ अशुभ दोनों पक्षों में बेहतर संतुलन बनाकर रखने वाला है। अगर स्थान परिवर्तन से रिलेटेड कोई प्लानिंग्स वगैरह हैं तो आज उस पर कोई इंपॉर्टेंट कार्य संपन्न हो सकता है। राजकीय मामलों में केस से रिलेटेड स्थितियां आपके पक्ष में साबित होंगी। साथ ही में दूसरों के मामलों में प्लीज आप इंटरफेयर मत कीजिएगा, अकारण ही लोग आपके खिलाफ हो सकते हैं। साथ ही में अपनी आर्थिक स्थिति का भी ध्यान रखना होगा। किसी कार्य में फिजूल ही पैसा खर्च हो सकता है कई लोगों का। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं बिजनेस और करियर के बारे में। तो बिजनेस और करियर कहता है कि आज जनसंपर्कों का दायरा ज़्यादा विस्तृत हो सकता है, यानी कि कॉन्टैक्ट्स जो है वो जुड़ते चले जाएंगे बहुत ही ज़्यादा और आपका जो बिजनेस है वो भी ऊंचाइयों पर छू सकता है। बस आपको कॉन्टैक्ट्स बढ़ाने हैं। लेकिन अभी भी व्यापारिक गतिविधियों का गंभीरता और बारीकी से मूल्यांकन करना ज़रूरी है, यानी कि हर चीज़ को बारीकी से सोचिए फिर उस पर काम कीजिएगा। सीनियर लोगों के साथ जो संबंध है वो खराब ना होने पाए, इसका ध्यान रखिए। और बदलते परिवेश में अभी लाभ की ज़्यादा उम्मीद भी मत रखिएगा तो उचित है, यानी कि धीरे धीरे करके आप आगे बढ़ें तो धीरे धीरे आपको लाभ होता नजर आएगा। एकदम और एक झटके से लाभ नहीं होता, थोड़ा सा टाइम ज़रूर लेना पड़ता है इस चीज़ के लिए। काम से रिलेटेड अच्छी खबर कई लोगों को मिल सकती है जो दिन को बहुत ही बढ़िया बना सकती है आपके लिए।
व्यवसाय में जो स्थितियां हैं वो बेहतर तो रहेंगी ही रहेंगी। हाँ, कुछ हल्की फुल्की परेशानियां हो सकती हैं, पर समय रहते उनका भी हल निकल सकता है। नई पार्टी, नए लोगों से व्यवहार करते समय सचेत रहिएगा। साथ ही कर्मचारियों की गतिविधियों पर भी नज़र लगाकर रखनी होगी आपको कि वो क्या करते हैं और क्या नहीं करते हैं, कैसे काम करते हैं। और अपने जो ज़रूरी डॉक्यूमेंट्स हैं, दस्तावेज हैं, उनको भी आज आपको ऑफिस में जो है मैनेज करना होगा, संभाल कर रखना होगा। काम की जगह हो रही नेगेटिविटी घटना का असर आप पर हो सकता है, तो किसी भी नेगेटिव चीज़ को अपने अंदर मत जगह दीजिए, हमेशा पॉजिटिव चीज़ों को ही आप जगह दीजिएगा तो सब कुछ आपका बढ़िया होता हुआ नज़र आ सकता है आपको। इसी के साथ ही आपको कई लोगों को धन का जो है थोड़ी बहुत चिंता हो सकती है, लेकिन समय रहते ठीक हो जाएगा। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं लव लाइफ के बारे में। तो आज की लव लाइफ आपके बारे में कहती है कि पारिवारिक सुख शांति के लिहाज से दिन बहुत ही उत्तम रह सकता है। प्रेम संबंधों में गलतफहमियां उत्पन्न हो सकती हैं, उन्हें अपने काम पर हावी मत होने दीजिएगा। पार्टनर में बढ़ रहे झगड़े आज चिंता का कारण कई लोगों के लिए बन सकते हैं। पार्टनर के प्रति आपके बदलते विचार रिलेशनशिप को अगर बेहतर बनाने में कामयाब होते हैं तो ज़रूर अपने विचार बदलिए और गुस्सा छोड़िए, एक दूसरे के प्यार कीजिए आप। दाम्पत्य जीवन में चली आ रही सभी चीज़ें फिर दूर हो जाएंगी, गलतफहमियां दूर होंगी, आपके संबंध जो हैं बहुत ही बढ़िया बनते नजर आने वाले हैं। लेकिन हाँ, आपको परिवार में डिसिप्लिन बनाकर रखना होगा। स्पेशली बच्चों को समझाइए कि प्लीज़ ज़्यादा ज़िद्दबाजी, शोर गुला मत कीजिएगा। बच्चों को समझाइए कि हमेशा प्यार से और शांत से रहना सीखें। बाकी सब कुछ लव लाइफ के लिए आज ठीक ही लग रहा है। तो चलिए अब आगे बढ़ते हैं और बात करते हैं आज के हेल्थ लाइफ के बारे में, यानी कि स्वास्थ्य के बारे में। आज कुछ सुस्ती और आलस हावी हो सकती है आप पर। इस समय वाहन भी ज़रा सावधानी से चलाइए, चोट लगने की संभावनाएं बन रही हैं, तो प्लीज़ सतर्क रहिएगा। आपके प्रयत्नों के द्वारा सेहत से रिलेटेड समस्याएं दूर हो सकती हैं, जिससे आपको खुशी मिलेगी। कई लोगों को पीठ दर्द हो सकता है और इसका असर आपकी नींद पर भी पड़ सकता है, नींद भी नहीं आएगी इससे। तो प्लीज़ ज़्यादा बैठे मत रहिएगा, आप ठीक ढंग से सोइए, ठीक ढंग से बैठिए। और हाँ, एक्सरसाइज को आप अपनाइए रोज़ाना में, तो बढ़िया रहेगा, शरीर भी आपका एकदम फिट एंड फाइन और स्वस्थ रहेगा। शारीरिक कमजोरी और जोड़ों का दर्द, ऐसे कई लोगों को समस्याएं हो सकते हैं आप में से कुछ लोगों को। आयुर्वेदिक इलाज करवाना बहुत ही बढ़िया रहेगा, बाकी सब कुछ स्वास्थ्य के लिए नॉर्मल नज़र आ रहा है। तो चलिए अंत में बात कर लेते हैं आज के विशेष उपाय के बारे में। तो विशेष उपाय आज आपके बारे में कहता है कि आज आपको जो है सत्यनारायण या लक्ष्मी नारायण का जो है आपको पूजा करनी चाहिए। अगर आप नहीं कर सकते हैं तो कोई बात नहीं, आज आप उनकी चालीसा पढ़ लीजिए भगवान विष्णु की, तो बहुत ही उम्दा रहेगा, बढ़िया रहेगा। इसी के साथ ही आज जो है मंदिर में प्रसाद कर चढ़ाएं तो लोगों में इसे बांटना मत भूलेगा। और मंदिर के बाहर जो बैठे लोग हैं उनको आप कुछ ना कुछ दान दक्षिणा गुप्त रूप से अवश्य दीजिएगा। तो दोस्तों, अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो लाइक करें, शेयर करें और हमारे चैनल को सब्सक्राइब करना प्लीज़ बिल्कुल भी मत भूलिएगा। धन्यवाद।